पंजाब की अदालतों में एक बार फिर से बम धमाकों की साज़िश का परदाफाश हो चुका है पंजाब की अदालतों में इस मामले में जो पकड़ा गया था उससे पूछताच के अदार पर और कोट्या रिकोर्टों के अदार पर यह अलर्ट जारी किया गया है सुत्रों के मताबिक इंटरनेशनल स्टिक यूट फेडरेशन और खालिस्तान लिपरेशन फोर्स लखवी जोने ग्रूप के साथ मिलकर पाकिस्तानी कुक्या एजन्सी आईएटाई ने ये साजी सची है और यह भी ध्याम रहे कि 23 दिसंबर 2021 को इसके पहले एक पंधमाका हुआ था कोंप्लेक्स में इसमें एक आत्मी की मौत हो गई थी और छे लोग गायल हुए थे इस मामले में जो हपी मिलेशिया पकड़ा गया है उसमें पूस्ताज के दौरान ये फुलाता किया है कि अभी आयताई और आतंगवादी संग्ड़रों की कोशिस है कि पंजाब की दूसरी कोटों में ब्लास किया जाए और इन ब्लास्टों का मकफद केवल आम लोगों में भैब भैलाना है जिसे कि लोगों लोग दढ़े रहें बर्तों कोटिया ये इन्चों की रिपोर्ट की आधार पर अब पंजाब पुलीस को कहा गया है कि वो तमाम कोंप्लेक्स सुरक्षा क और मजबूत करें जी बहुत शुक्रिया ओपी इस तमाम जानकारी के रहें अर्थ शास्त्रियों का सबसे बड़ा पैनल बजट के हर पहलों का सटीक विशलेशन बोधी टू पॉइंटों का आखरी फुल बजट अम्रित काल का बजट दो हजार तेज एक फरवरे सुबह साथ बज़े से न्यूज़एटीन इंडिया पर साथी हरदीब सिंग पुरी ने कुछ राज्जों के पेट्रोल और डीजल पर वैट नहीं गटाने पर भी निशाना साधा इस बीच इजरैल ने एक बार फिर दुनिया को इरान के खतरनाक मनसूबों से आगाह किया इजरैल का दावा है कि इरान परमारू बं बनाने के बहत करीब है इसलिए इरान के बारे में अमेरिका को नए सीरे से रननीती बनाने की जरूरत है क्योंकि इजराईल दावा कर रहा है कि इरान के हाथ में परमानू बम होना अब कुछ महीनों की नहीं बलकि महज कुछ हफ्तों की बात है यानि बहुत जल्द इरान परमानू शक्ति बनने का ऐलान करतेगा बिटिश मीडिया ने इसराइल की खोफिय आइजंसियों के हवाले से दावा किया कि इरान ने करीब 75 किलो यूरेनियम को 60 प्रतिशत तक शुद्ध कर लिया है इरान के आटम बंपर इसराइल की भी चटपटा हट साफ दिख रही है यहां तक दावा कर दिया गया कि इसराइल के पास हमले के अलावा कोई विकल्प बाकी नहीं बचता दिख रहा पिछले एक महीने में इसराइल ने पांचवी बार इरान को हमले की धमकी दी और इस बार तो सीधा का गया कि इरान इस वक्त हिजाब विरोधी आंदोलोनों से निपटने में नाकाम है उसकी परिशानी जित्री दिख रही है उससे कहीं ज्यादा बड़ी है क्योंकि इस बार खत्रा सीधा इसलामिक रिपब्लिक पर है दावा ये है कि इन प्रदर्शनों को शांत करने के लिए वो कुछ बड़ा करना चाहता है उसकी कोशिश कुछ ऐसा करने की है जिससे इरान में देश भक्ति का सैलाब उमर पड़े ऐसा सैलाब जो हिजाब पर लोगों के गुस्से को बहा कर ले जाए इसलिए इरान जल्द से जल्द परमाणों बम बनाने की कोशिश में जुटा है